Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Sarkari cafe official. तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि S S C C G L and M T S का वैकेंसी जो है आपका अगले ही वीक में आने वाला है, ठीक है। सी जी एल का जो नोटिफिकेशन है आपको चौबीस तारीख को देखने को मिलेगा एंड जो एम टी एस का नोटिफिकेशन है वो सत्ताईस तारीख को देखने को मिलेगा। तो ऐसे में दोनों एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाला है। तो इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे कि जब आप फॉर्म फिल करने जाइएगा तो उस समय आपको क्या क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है जो कि आपको जरूरत पड़ेगी फॉर्म फिल करते वक्त, ठीक है, उसके ऊपर बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर एक डाउट होगा आप सभी को कि कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर जो है कौन सा लगेगा, सेंट्रल वाला देना है या फिर स्टेट वाला देना है, तो इसके ऊपर भी दोस्तों हम लोग बात करेंगे। छोटा सा वीडियो रहेगा, बाकी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए हम लोग इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स में बात कर रहे थे, तो देखिए मैं आपको बता दूँ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आपको ओ टी आर यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन करते वक्त लगेगा, ठीक है, ज़्यादातर डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। वन टाइम रजिस्ट्रेशन आप कभी भी कर सकते हैं, मैं आपको बता दूं वो जब फॉर्म एक्टिव नहीं भी होगा तो भी आप कर सकते हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स वन टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं एस एस सी के साइट के ऊपर जा करके कर लीजिएगा। मैंने इस पर ऑलरेडी एक ट्यूटोरियल वीडियो लाया हुआ है तो आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर क्या क्या डॉक्यूमेंट्स है आप देख सकते हैं। आधार कार्ड का नंबर आपको लगेगा फ्रेंड्स, ठीक है। आधार कार्ड को अपलोड नहीं करना है, सिर्फ उसका जो नंबर होता है वो उसको फिल करना होता है। तो देख के आपको फिल करना होगा, तो उसके लिए आपको पास में आपके पास होना चाहिए ताकि वो देख के फिल कर सके नंबर, ठीक है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो इसके अलावा जो भी आपका वैलिड I D proof है, जैसे पैन कार्ड हो गया, वोटर I D card हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, इसका डिटेल भी आप जो है वहाँ पर फिल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप पूरा कोशिश कीजिएगा कि अगर आप, आपके पास आधार कार्ड होगा तो आधार कार्ड का ही डिटेल दीजिएगा। नेक्स्ट केस में अगर बात करें फ्रेंड्स तो टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन का मार्कशीट यहाँ पर लिखा हुआ है। तो देखिए जो एम टी एस वाले होंगे तो उनको तो टेंथ वाले मार्कशीट में ही काम चल जाएगा, लेकिन जो कैंडिडेट्स यहाँ पर जो है ग्रेजुएशन यानी सी जी एल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो उनको यहाँ पर ग्रेजुएशन का मार्कशीट का जरूरत पड़ेगा, ठीक है। अब एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर जो है अपीयरिंग वाले कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं सी जी एल के लिए। तो जो भी कैंडिडेट्स फाइनल ईयर में होंगे, ठीक है, उनका रिजल्ट आने वाला होगा, वो भी यहाँ पर कैंडिडेट्स मतलब अप्लाई कर सकते हैं। तो उस केस में आपको कौन सा डिटेल आपको देना है, तो देखिए ग्रेजुएशन का जो फाइनल ईयर अगर आपके पास नहीं है तो उसके पहले वाला ईयर का जो है मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, उसका डिटेल आपको फिल करना होगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा। बाकी जिनका जो यहाँ पर ग्रेजुएशन फाइनल हो चुका है वो फाइनल वाला यहाँ पर जो डिटेल देंगे, ठीक है। अपलोड नहीं करना होता है, सिर्फ उसमें आपका मार्क्स वगैरह और रोल नंबर वगैरह फिल करना होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा जो सी जी एल वाले होंगे। बाकी नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं दोस्तों email I D and mobile number. अब देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे कैंडिडेट्स गलती करते हैं, जो वो साइबर कैफ़े में जाते हैं तो साइबर कैफ़े वालों का ही ईमेल आईडी दे देते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा आपको नहीं करना है, क्योंकि ईमेल आईडी पर ही आगे का जो भी अपडेट्स होता है, जैसे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग जो भी शेड्यूल होगा वो सारा ईमेल आईडी के ऊपर ही आपको दिया जाएगा, ठीक है। इसीलिए आप ईमेल आईडी आप खुद का एक बनवा लीजिए अगर आपके पास नहीं है तो, और उसी डिटेल्स को दीजिएगा, ठीक है। मोबाइल नंबर भी देना है तो फुल एक्टिव मोबाइल नंबर देना है जो हर टाइम आपका एक्टिव रहे, ऐसा नहीं कि उस पर इनकमिंग बंद हो, ठीक है। तो मोबाइल नंबर भी एक्टिव रहना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट है कास्ट सर्टिफिकेट। अब देखिए कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर जो है अपलोड तो नहीं करना है, ठीक है, थोड़ा सा रुकिए, इसको मैं बाद में बताता हूँ कास्ट सर्टिफिकेट को, ठीक है। उसके आगे देखें यहाँ पर U P I and card for payment, payment करना होता है जैसे कि आपको पता है यूआर और ओ बी सी कैंडिडेट्स को, ठीक है, सौ रुपये का पेमेंट करना होता है। तो आपको सौ रुपये का पेमेंट करने के लिए आपके पास जो है ये होना चाहिए। बाकी एस सी एस टी और फीमेल कैंडिडेट्स को नहीं लगता है तो वो इसको स्किप कर दीजिएगा। नेक्स्ट है स्कैन सिग्नेचर। सिग्नेचर आपको सिर्फ अपलोड करना है। इस बार आपको पता होगा कि जैसे अपडेट आया है वन टाइम रजिस्ट्रेशन में, उस समय से आपका जो है सिर्फ और सिर्फ लाइव फोटो अपलोड होता है, मतलब पासपोर्ट सोचो फोटो स्कैन करके नहीं देना है, सिर्फ और सिर्फ स्कैन सिग्नेचर आपको अपलोड करना होता है। तो स्कैन सिग्नेचर एंड कोशिश कीजिएगा कि आप उसको जो है ब्लैक पेन से साइन करके अपलोड कीजिए, क्योंकि ब्लैक पेन जो होता है वो उभरता है, ठीक है। तो ऐसे में आपका रिजेक्शन का कम चांस रहेगा, तो आप ब्लैक पेन से साइन करके उसको स्कैन करके आप अपलोड कीजिएगा, ठीक है। तो एक स्कैन सिग्नेचर आपके पास होना चाहिए। उसके बाद देखिए दोस्तों पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट, यानी कि ये जो फिजिकली डिसेबल्ड है, ठीक है, उनके लिए यहाँ पर जरूरत पड़ने वाला है, क्योंकि अगर वो उनका बेनिफिट लेना चाहते हैं तो ये सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए ताकि आप उसका जो है डिटेल्स उसमें भर सकें, ठीक है। तो ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स है। जैसा कि मैंने कास्ट सर्टिफिकेट छोड़ा था, तो देखिए कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अपलोड नहीं करना है अभी फॉर्म फिल करते वक्त, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है आपको जब फाइनल डी वी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो उस समय आपको जो है कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा, ठीक है। लेकिन इसका जो टाइमिंग होता है फ्रेंड्स आपको बता दें, कास्ट सर्टिफिकेट आपका कब तक का बना हुआ होना चाहिए एंड सेंट्रल लेवल का होना चाहिए, स्टेट लेवल का नहीं चलता है, सेंट्रल लेवल का होना चाहिए, एस एस सी के फॉर्मेट के ऊपर बना हुआ रहना चाहिए, तभी वो एक्सेप्टेबल रहेगा, नहीं तो फिर आपको वहाँ से रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाकर के बाहर आ जाओगे। इसीलिए कास्ट सर्टिफिकेट आप अभी ही बनवा लीजिए अगर आपके पास सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो, ठीक है। वो भी आपका रहना चाहिए क्या एस एस सी के फॉर्मेट के ऊपर, तो वो आपको बनवा लेना है। जो भी आपका S S C C G L का लास्ट डेट रहेगा उसके पहले का ही बना हुआ होना चाहिए, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रख करके, अभी टाइम है दोस्तों, अभी आप अप्लाई कर सकते हैं। कैसे बनवाना है सेंटर लेवल का एस एस सी के फॉर्मेट पर सर्टिफिकेट, ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, सो आप उसको चेकआउट कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एंड जो भी डॉक्यूमेंट मैंने बताया है इसको आप अरेंज करके रख लीजिए। चौबीस तारीख को जैसे ही फॉर्म एक्टिव होगा सी जी एल का एंड एम टी एस का, ठीक है, सत्ताईस तारीख को, तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बाकी जो ओ टी आर नहीं किए हैं ओ टी आर कर लीजिए, क्योंकि जब आपका देखिए फॉर्म आएगा तो फिर सर्वर पर ज़्यादा लोड पड़ जाएगा, तो फिर वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने में भी काफ़ी सारी दिक्कत होगी, इसलिए जाकर के पहले ही आप ये सारा काम कर लीजिए, ठीक है। बाकी अगर वीडियो हेल्पफुल लगी है तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही अपडेट्स आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।